हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम सब पढ़ रहे हैं सितंबर महीने का करंट अफेयर, जो कि एक मंथली मैगजीन है, the best Gyan the best Gyan institute के द्वारा बनाई गई है, जो कि हमारे परीक्षा में काफ़ी उपयोगी साबित होगी। तो यह जैसे UPSC, BPSC, UP triple SC, UP police, UKPSC, UK triple SC, UPSI, SSC GD, RO RO railway इत्यादि के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए एक समान रूप से उपयोगी है। तो इसका श्रेय जो है वह द बेस्ट ज्ञान मैगजीन के संस्थापक को ही जाता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसमें जो मुख्य केंद्रण होंगे कौन कौन से होंगे, जैसे प्रमुख नियुक्तियां, पेरिस पैरा ओलंपिक 2024, प्रमुख पुरस्कार व सम्मान, खेल, आर्थिक और प्रमुख पुस्तकें, उत्तर प्रदेश स्पेशल, विज्ञान एवं तकनीकी दिवस, खेल अभ्यास सेट भी है। तो पहले हम देखेंगे कि प्रमुख पदाधिकारी कौन कौन से हैं प्रेजेंट टाइम में। प्रमुख पदाधिकारी पहला टॉपिक है, इसमें से जो राष्ट्रपति हैं पंद्रहवें नंबर की द्रौपदी मुर्मू है, उपराष्ट्रपति चौदहवें जो हैं जगदीप जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री पंद्रहवें नरेंद्र मोदी, भारत के मुख्य न्यायाधीश पचासवें डीवाई चंद्रचूड़, मुख्य चुनाव आयुक्त पच्चीसवें श्री राजीव कुमार, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक चौदहवें श्री गिरीश चंद्र मुर्मू, महान्यायवादी Shri R Venkat Venkataramani, RBI governor Shri Shaktikanta Das, विदेश सचिव विक्रम मिस्री, श्री विक्रम मिस्री, एसबीआई के अध्यक्ष चल्ला श्रीनिवासन शेट्टी, बीआरओ के निदेशक लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन, भारतीय railway board chairman Shri Satish Kumar, Somnath मंदिर ट्रस्ट अध्यक्ष श्री नरेंद्र मोदी, वित्त सचिव भारत तुहिन कांत पांडे। अब आगे देखते हैं कि राज्यसभा उपसभापति, राज्यसभा सभापति उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, राज्यसभा उपसभापति श्री हरिवंशराय नारायण सिंह, राज्यसभा नेता विपक्ष का श्री मल्लिकार्जुन खड़गे, राज्यसभा सदन के नेता श्री जेपी नड्डा, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, लोकसभा में नेता विपक्ष के राहुल गांधी, मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष श्री अरुण कुमार मिश्रा, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष श्री प्रीति सूदन, अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष श्री किशोर मकवाना, अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष श्री अंतर सिंह आर्या, विश्व बैंक अध्यक्ष श्री अजय पाल सिंह बग्गा।
राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के चेयरपर्सन हंसराज गंगाराम, यूनेस्को महानिदेशक श्रीमती आंद्रे अजोले, WHO महानिदेशक डॉक्टर नगोजी अकोजे अकोंजो आइवेला, संयुक्त राष्ट्र महासंघ सचिव श्री एंटोनियो गुटेरस, डीआरडीओ के अध्यक्ष डॉक्टर समीर वी कामत, मुख्य चुनाव आयुक्त श्री हीरालाल समारिया, बीसीसीआई अध्यक्ष रोजर बिन्नी, यूआईडीएआई के सीईओ श्री अमित अग्रवाल, नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री, नीति आयोग के उपाध्यक्ष श्री सुमन के बेरी, नीति आयोग के C CA CEO Shri B V R Subrahmanyam, hockey India अध्यक्ष डॉक्टर दिलीप कुमार तिर्की, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार श्री अजीत डोभाल, कैबिनेट सचिव श्री टीबी सोमनाथन, इसरो के अध्यक्ष डॉक्टर एस सोमनाथ, फिक्की अध्यक्ष श्री अवनीश शाह, भारतीय नौसेना अध्यक्ष एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी। आगे देखते हैं केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी अध्यक्ष श्री रवि अग्रवाल, एलआईसी अध्यक्ष श्री सिद्धार्थ मोहंती, नाबार्ड अध्यक्ष श्री साजी केवी, भारतीय वायुसेना अध्यक्ष एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह, भारतीय सेना अध्यक्ष उपेंद्र द्विवेदी, सीबीआई के निदेशक प्रवीण प्रवीण सूद। अब यहाँ पे देखते हैं कि प्रमुख नियुक्तियाँ प्रमुख नियुक्तियाँ कौन कौन सी हुई हैं सितंबर के महीने में, उसको देख लेते हैं। अमृत अमृतलाल मीना को किस राज्य का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है सी, बिहार। उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस अधिकारी अमृतलाल मीना को बिहार राज्य का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, जरकेन गैमलिन को हाल ही में किस राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है D, Arunachal Pradesh. Major major Jurchen Gamlin को अरुणाचल प्रदेश राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है बी, कीर्ति पांडे को। प्रोफेसर कीर्ति पांडे को उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। वह गोरखपुर विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र की प्रोफेसर है। सीआईएसएफ के महानिदेशक के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ये राजविंदर सिंह, राजविंदर यस भाटी को।
1990 बैच के आईपीएस अधिकारी राजविंदर एस भाटी को सीआईएसएफ के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। वह नीना सिंह का स्थान लेंगे, जो सीआईएसएफ की पहली महिला महानिदेशक हैं। भारतीय वायुसेना के मुख्य उप प्रमुख के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है सी, तेजिंदर सिंह। एयर मार्शल के तेजिंदर सिंह को हाल ही में भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। इंडियन ऑयल के अध्यक्ष पद का अतिरिक्त प्रभार हाल ही में किसने ग्रहण किया? इसका सही उत्तर है ये वी सतीश कुमार। वी सतीश कुमार ने हाल ही में इंडियन ऑयल के अध्यक्ष पद का अतिरिक्त प्रभार अतिरिक्त प्रभार ग्रहण किया है। अब देख लेते हैं कुछ इंडियन ऑयल के बारे में। पहला स्थापना 30 जून 1965, मुख्यालय नई दिल्ली। उत्तर प्रदेश महिला आयोग के अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है डी, बबीता चौहान को। बीसीसीआई के पुरुष क्रिकेट टीम का चयनकर्ता किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है डी, अजय रात्रा को। बीसीआई बीसीसीआई की स्थापना हुई थी जो 4 दिसंबर 1928 को, मुख्यालय मुंबई में है, अध्यक्ष रोजर बिन्नी है। उत्तर प्रदेश महिला आयोग के उपाध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है सी, उपरोक्त दोनों, अपर्णा यादव, चारू चौधरी को। अपर्णा यादव और चारू चौधरी को उत्तर प्रदेश महिला आयोग के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। मिशेल बर्नियर हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री बने? इसका सही उत्तर है बी, फ्रांस के। फ्रांस के बारे में कुछ जानकारी देख लेते हैं। इसकी राजधानी जो है पेरिस है, मुद्रा यूरो है, राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों है। अगला प्रश्न है, भारत के नए वित्त सचिव के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ये बिपिन त्रिपाठी को। उन्नीस सौ सत्तासी बैच के आईएएस अधिकारी तुकिन कांत तुकिन कांत पांडे भारत के नए वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। उन्होंने टीवी सोमनाथन का स्थान लिया है। बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग मंत्रालय के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है डी, मनु भाकर को। ओलंपिक पदक विजेता निशानेबाज मनु भाकर को बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग मंत्रालय के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है सी, रणधीर सिंह को।
ओलंपिक और खेल प्रशासक रणधीर रणधीर सिंह को एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। वह एशियाई ओलंपिक परिषद के पहले भारतीय अध्यक्ष बने हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है ये। जो एशियाई ओलंपिक परिषद के बारे में कुछ जानकारी, इसकी स्थापना 13 नवंबर उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। मुख्यालय कुवैत सिटी, कुवैत में है। अध्यक्ष रणधीर सिंह है। अगला प्रश्न है, अरुण गोयल को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर बी, क्रोएशिया। सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी अरुण गोयल को क्रोएशिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। इससे पहले वह भारत के चुनाव आयुक्त रह चुके हैं। क्रोएशिया के बारे में जानकारी। राजधानी जाग्रेब, मुद्रा यूरो, राष्ट्रपति जोरान मिलनो मिलानोविक। अगला प्रश्न है, अब्देल मजीद तबौने हाल ही में किस देश के पुनः राष्ट्रपति चुने गए हैं? इसका सही उत्तर है डी, अल्जीरिया। अल्जीरिया के बारे में कुछ जानकारी देख लेते हैं। अल्जीरियर्स जो इसकी राजधानी है, मुद्रा अल्जीरियाई दिनार है, राष्ट्रपति अब्देल मजीद तैबौने। अगला प्रश्न है, आर रविंद्र को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ये आइसलैंड। 1999 के बैच के आईएफएस अधिकारी आर रविंद्र को आइसलैंड में भारत का पहला, भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया। इसका सही उत्तर है ए, आइसलैंड। अब कुछ जानकारी देख लेते हैं आइसलैंड के बारे में। राजधानी रिकजाविक, मुद्रा आइसलैंडिक क्रोन, प्रधानमंत्री बर्जनी वेनेडिक वेनेडिक्सन, राष्ट्रपति हाला तोमासदोत्तिर। अगला प्रश्न है, अशोक राज सिंगडेल हाल ही में किस देश के सेनाध्यक्ष बने हैं? इसका सही उत्तर है सी, नेपाल। अशोक राज सिंगडेल हाल ही में नेपाल के सेनाध्यक्ष बने हैं। नेपाल के बारे में राजधानी काठमांडू, राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल, प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली, मुद्रा नेपाली रुपया, संसद राष्ट्रीय पंचायत। अगला प्रश्न है, संसदीय राजभाषा राजभाषा समिति के अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ये अमित शाह को। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को संसदीय राजभाषा राजभाषा समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, ओएनडीसी के गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है आर एस शर्मा को।
आर्या शर्मा को open network for digital commerce ONDC के गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। वह इससे पहले यूआईडीएआई के महानिदेशक टीआरएआई के अध्यक्ष और राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के सीईओ के रूप में कार्य कर चुके हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के महानिदेशक के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ये अमृत मोहन प्रसाद को। उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस अधिकारी अमृत मोहन प्रसाद को सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। उन्होंने दलजीत सिंह चौधरी का स्थान लिया है। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी का गठन जो है 20 दिसंबर उन्नीस को हुआ था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। महानिदेशक अमृत मोहन प्रसाद है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट अंपायर के रूप में नियुक्त होने वाली सलीम इम्तियाज किस देश की पहली महिला बनी है? इसका सही उत्तर है ये पाकिस्तान। अतीसी मारलेना हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की मुख्यमंत्री बनी? इसका सही उत्तर है दिल्ली की। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अतीसी मारलेना बनी है। वह सुषमा स्वराज और शीला दीक्षित के बाद दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री हैं। वर्तमान में भारत में दो महिला मुख्यमंत्री हैं, पहली ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल में और दूसरी अतीसी मारलेना दिल्ली में। अगला प्रश्न है, जाफर हसन हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री बने? इसका सही उत्तर है ये जॉर्डन। जॉर्डन के राजा अब्दुल्ला द्वितीय द्वारा जाफर हसन को जॉर्डन के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। अब जॉर्डन के बारे में देख लेते हैं। इसकी राजधानी अम्मान है, मुद्रा जॉर्डन दिनार है, प्रधानमंत्री जाफर हसन है। अगला प्रश्न है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के महानिदेशक के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है डी, अनुराग गर्ग को। आईपीएस अधिकारी अनुराग गर्ग को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। इसका सही उत्तर हो जाएगा डी। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के बारे में देख लेते हैं। गठन 17 मार्च 1986 को, मुख्यालय नई दिल्ली में है। आगे देखते हैं, अमेजन इंडिया द्वारा कंट्री मैनेजर के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है सी, समीर कुमार को।
अगला प्रश्न है, वायुसेना के अगले प्रमुख के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है सी, अमरप्रीत सिंह को। एयर मार्शल अमरप्रीत को, अमरप्रीत सिंह को वायुसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। वह विवेक राम चौधरी का स्थान लेंगे। वह तीस सितंबर को पदभार ग्रहण करेंगे। अब देख लेते हैं भारतीय वायुसेना। स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। अध्यक्ष अमनप्रीत सिंह है। कुमार तुहिन को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है बी, नीदरलैंड को। उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यानवे बैच के आईएफएस अधिकारी कुमार तुहिन को नीदरलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। नीदरलैंड के बारे में देखते हैं। राजधानी एम्स्टर्डम, मुद्रा यूरो, आधिकारिक भाषा डच, प्रधानमंत्री ग्रीट वाइल्डर्स। अगला प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने खिलाड़ी निखत जरीन को डीएसपी विशेष पुलिस फोर्स के रूप में नियुक्त किया है? इसका सही उत्तर है ये तेलंगाना। मुक्केबाज निखत जरीन को तेलंगाना सरकार द्वारा डीएसपी विशेष पुलिस के रूप में नियुक्त किया गया है। अब अगला प्रश्न है कि नालको के सीएमडी हाल ही में कौन बने हैं? इसका सही उत्तर है ये विजेंद्र प्रताप सिंह। विजेंद्र प्रताप सिंह को नालको के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। अब देखते हैं नालको क्या है कि नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड। स्थापना 7 जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी को हुई थी। मुख्यालय भुवनेश्वर है। श्रीलंका के राष्ट्रपति का चुनाव हाल ही में किसने जीता? इसका सही उत्तर है सी, अनुराग कुमार दिसानायके। अनुराग कुमार दिसानायके ने हाल ही में श्रीलंका के राष्ट्रपति पद का चुनाव जीता है। वहीं उन्होंने तिरपन फीसदी वोट हासिल किए हैं। वह national people's power N NPP के नेता हैं। जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है सी, तासी राबस्तान को। न्यायमूर्ति तासी राबस्तान को जम्मू और कश्मीर लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, एनसीआरबी के महानिदेशक के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है बी, आलोक रंजन को। आईपीएस अधिकारी आलोक रंजन को राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब एनसीआरबी के बारे में कुछ देख लेते हैं। जो एनसीआरबी की स्थापना जो हुई थी वह 11 मार्च 1986 को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में। फेडरल बैंक के सीईओ हाल ही में कौन बने हैं? इसका सही उत्तर है ये केबीएस मणियन। केबीएस मणियन को फेडरल बैंक के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है।
अब देखते हैं फेडरल बैंक के बारे में। फेडरल बैंक की जो स्थापना हुई थी वह हुई थी 23 अप्रैल 1931 को। मुख्यालय अलुवा या कोच्चि केरल में है। हरणी, अगला प्रश्न है, हरणी अमरसुइया को हाल ही में किस देश का प्रधानमंत्री बनाया गया? इसका सही उत्तर है सी, श्रीलंका। हरणी अमरसुइया श्रीलंका की तीसरी महिला प्रधानमंत्री नियुक्त हुई है। इतिहास की पहली महिला प्रधानमंत्री सिरिमाओ भंडारनायके श्रीलंका की थी। उसके बाद उनकी बेटी चंद्रिका भंडारनायके कुमारतुंगा प्रधानमंत्री बनी थी। श्रीलंका के बारे में देख लेते हैं। राजधानी है जयवर्धनेपुरा कोट्टे। कोलंबो कार्यकारी और न्यायिक राजधानी है। दूसरी यह जो विधायी राजधानी है जयवर्धनेपुरा कोट्टे। राष्ट्रपति देखते हैं यहाँ की कौन है? अनुराग कुमार दीना दिसानायके, प्रधानमंत्री हरिणी अनरसुइया अमरसुइया। मुद्रा श्रीलंकाई रुपया, श्रीलंका पार्थी अमेथुआ पीपुल्स फ्रीडम अलायंस संसद का नाम है। मुकेश कुमार परदेशी को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है डी, तुर्की। उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईएफएस अधिकारी मुकेश कुमार पारदर्शी को परदेशी को तुर्की भारत पारदेशी को सॉरी परदेशी को तुर्की में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। अब तुर्की के बारे में देख लेते हैं कुछ। राजधानी अंकारा है, मुद्रा तुर्किश लीरा है, प्रधानमंत्री रेचेप तैयब अर्दोगन है। अब यहाँ पे देखते हैं न्यायमूर्ति एम एस रामचंद्र राव ने किस राज्य के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है? इसका सही उत्तर है ये झारखंड। न्यायमूर्ति एम एस रामचंद्र राव ने झारखंड के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है। वह इससे पहले हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे। अगला प्रश्न है, भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख हाल ही में कौन बने? इसका सही उत्तर है Sujit Pushpakar Dharkar. Air marshal Sujit Pushpakar Dharkar को हाल ही में भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। वह एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह का स्थान लेंगे। अब भारतीय वायुसेना के बारे में देख लेते हैं। इसका जो जो स्थापना हुई थी अक्टूबर 1932 में हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। अध्यक्ष अमरप्रीत सिंह 30 सितंबर 2024 से नए बनेंगे। न्यायमूर्ति सुपे सुरेश कुमार केत को हाल ही में किस राज्य के हाई कोर्ट के रूप में मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है डी, मध्य प्रदेश। न्यायमूर्ति सुरेश कुमार केत को हाल ही में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। वह मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अट्ठाईसवें मुख्य न्यायाधीश बने। अगला प्रश्न देखते हैं, न्यायमूर्ति कलपति राजेंद्र श्री राम ने किस हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है? इसका सही उत्तर है बी, मद्रास।
अगला प्रश्न है, न्यायमूर्ति कलपति राजेंद्रम श्री राम ने तमिलनाडु के मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, शिगेरू इशिबा को हाल ही में किस देश के अगले प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है ये जापान। जापान के अगले प्रधानमंत्री के रूप में शिगेरू इशिबा को नियुक्त किया गया है। वह फूमियो किशिदा का स्थान लेंगे। जापान की राजधानी टोक्यो, मुद्रायन प्रधानमंत्री शिगेरू इशिबा है। अगला प्रश्न है कि श्री वनलाल वना को हाल ही में किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? इसका सही उत्तर है बी, कंबोडिया। उन्नीस सौ अट्ठानवे बैच के विदेश सेवा अधिकारी बी वनलाल वना को हाल ही में कंबोडिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। इसका अब देख लेते हैं कंबोडिया के बारे में कुछ जानकारी। राजधानी नोमपेन, मुद्रा कंबोडियन राइल, प्रधानमंत्री हुन मानेट। तो आज के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे अगले पार्ट में करंट अफेयर्स के, जिसमें हम पढ़ेंगे प्रमुख पुरस्कार व सम्मान। कुछ और टॉपिक हैं जैसे खेल हो गया, उसके बाद क्या कहते हैं प्रमुख दिवस हो गए, आर्थिकी से संबंधित है कुछ, और साइंस और टेक्नोलॉजी है, इन्वायरमेंट है। तो अगला टॉपिक हम इसी तरह से part one part by part complete करेंगे। तो अगर करंट अफेयर से थोड़ी भी हेल्प मिलेगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर भी कर लीजिए।